तो दोस्तों पिछले वीडियो में जो हम आपके लिए सवाल लेके आए थे कि वर्गमूल चैप्टर का कि वह छोटी से छोटी पूर्ण वर्ग संख्या ज्ञात कीजिए जिसे छह, नौ तथा पंद्रह से पूर्णतया विभाजित किया जा सके। तो उस वीडियो पर हमारे एक जो भाई हैं उन्होंने कमेंट किया है, आप देख सकते हैं यहाँ पर कि एक ये जो हमारा सवाल दिया है कि आप इस सवाल को सॉल्व करके बताइए। तो आज हम उन्हीं के इस सवाल को सॉल्व करेंगे। बड़ा ही अच्छा सवाल पूछा है, तो ये भी सवाल बिल्कुल पिछले वीडियो पर आधारित है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो में कुछ भी ना समझ में आए या आपको किसी भी टॉपिक से रिलेटेड वीडियोस चाहिए तो इनकी तरह आप भी हमें कमेंट करके बता सकते हैं। हम उस पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करेंगे जैसा कि इनके कमेंट पर हम बना रहे हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले क्या करना है, आपको क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है। क्वेश्चन में क्या किया गया है कि दस से गुणा करने पर किस संख्या का वर्ग तीस और सात तीस और छत्तीस से पूरी तरह विभाजित हो जाएगा। देखिए जो अभी मैंने दिखाया था, जो पिछले वीडियो में जो सवाल बताया था, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से आप देख सकते हैं। तो उसी पर ये पूरा आधारित है। जैसे उसमें मैंने नौ, बारह और पंद्रह का बताया था, इसमें भी बस वही चीज है। इसमें बस ये दस से गुणा करने पर, बस इतनी चीज दस से गुणा करने पर इतनी चीज एक्स्ट्रा है और सब कुछ वैसा ही सवाल है आपके लिए। बस देखिए सबसे पहले पिछले वीडियो की तरह हमें क्या करना है कि तीस और छत्तीस के लासा निकाल लेना है। अब लासा क्यों निकालना है वो मैं अभी आपको बताता हूँ। तो चलिए सबसे पहले तीस और छत्तीस का लासा निकाल लेंगे। जैसे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ, बिल्कुल मेथड से आपको बिल्कुल ऐसे ही सॉल्व करना है। तो देखिए तीस और छत्तीस का लासा निकालेंगे, दो पंद्रह अठारह दूनी छत्तीस, दो पंद्रह ऐसे ही लिखा रहने देंगे, दो ने अठारह, फिर तीन से जाएगा तीन पचे पंद्रह, तीन एक तीन, फिर से तीन से जाएगा तीन एक तीन, और ये क्या पाँच से चला जाएगा। तो ये देखिए ये हमारा क्या आया, दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा पाँच। हमारा लासा क्या आया, दो दूनी चार तिया बारह तिया छत्तीस पंचे एक सौ अस्सी। तो ये एक सौ अस्सी क्या आ गया हमारा एल सी एम आ गया, हमारा इसका एल सी एम क्या आ गया दो एक सौ अस्सी आ गया। अब देखिए मैंने कहा था कि अभी मैं आपको बाद में बताऊंगा कि एल सी एम क्यों निकाला है। तो देखिए सबसे पहली बात आप हमेशा ध्यान रखिए कि हमने इसका एल सी एम इसलिए निकाला है कि आपको जितनी भी संख्याएं दे रखी हो अगर आप उनका एल सी एम निकालते हैं तो वह ऐसी सबसे जो एल सी एम आता है वो ऐसी सबसे छोटी संख्या होती है जो उन संख्याओं से पूर्णतया विभाजित हो जाती है। और देखिए सवाल में भी यही कहा गया है कि वह संख्या ज्ञात करनी है जो पूर्णतया विभाजित हो जाए। तो देखिए यहाँ पर क्या था कि संख्या का वर्ग हो, तो अभी हमारा एक क्वेश्चन जो था वो तो सॉल्व हो गया कि पूरी तरह विभाजित हो जाए। तो आप समझ गए होंगे कि मैंने इसका लासा क्यों निकाला, क्योंकि कोई भी संख्याएं आपको दे रखी हो उनका जो लासा होता है वो उन संख्याओं से पूरी तरह से क्या होता है, विभाजित होता है। अब देखिए एक सौ अस्सी आ गया लासा इसका, तो ये जो है इससे पूरी तरह विभाजित है, तो एक क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया। अब इसमें कहा गया है कि वो जो संख्या हो वो एक वर्ग हो, तो ये देखिए एक सौ अस्सी किसी का वर्ग नहीं होता है। तो देखिए अब हम क्या करेंगे, जैसे हमने जब पहले बताया था वर्गमूल निकालना सिखाया था, तो वर्गमूल निकालने के लिए आप गुणनखंड विधि से क्या करते हैं कि सबसे पहले वर्गमूल निकालते हैं। तो देखिए एक सौ अस्सी का हमें क्या करना है, वर्गमूल निकालना है। तो देखिए इधर साइड में मैं निकालता हूँ, एक सौ अस्सी के गुणनखंड करेंगे तो क्या आएगा, दो निम अठारह नब्बे दो दो चौको आठ, एक दो पंचे दस पैंतालीस, तीन एकन तीन, तीन पचे पंद्रह, इसके बाद तीन पचे पंद्रह और पाँच एकन पाँच। देखिए वर्गमूल निकालने का रूल क्या होता है कि अगर हमें एक जैसी दो संख्याएं दिख जाती हैं तो उसका एक पेयर बन जाता है। जैसे यहाँ दो मिल गया हमें दो बार और तीन मिल गया दो बार, तो क्या हो गया, इसका पेयर बन गया। अब लेकिन यहाँ पर पांच केवल एक ही बार है, तो क्या हुआ कि इसका पेयर नहीं बना। तो अगर आप एक बात सोचिए कि यहाँ पर पांच एक और बार होता तो पांच का भी पेयर बन जाता और हमारा ये जो संख्या होती ये पूरी क्या हो जाती, एक पूर्ण वर्ग संख्या बन जाती। लेकिन यहाँ पर पांच है नहीं, तो पांच और लाने के लिए हमें क्या करना होगा, एक सौ अस्सी में पांच से गुणा कर देना होगा। तो पांच से गुणा करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा, पाँच अट्ठे चालीस जीरो हासिल चार नौ सौ, तो नौ सौ आ गया। तो ये क्या आ गया, नौ सौ हमारी ऐसी संख्या है, जब हम इसका देखिए गुणनखंड करेंगे तो हमें एक पांच और मिल जाएगा। आप इसको करके भी देख देख सकते हैं। तो देखिए नौ सौ संख्या अब क्या हो गई हमारी, दस से गुणा करने पर किस संख्या का वर्ग तीस छत्तीस से पूरी तरह विभाजित हो जाएगा। तो देखिए जो एक सौ अस्सी थी सबसे पहले हमने इसलिए निकाली थी क्योंकि एक सौ अस्सी जो है होती है वो पूरी तरह से विभाजित होती है। जिन संख्याओं का लासा लिया है वो जो एक सौ अस्सी है ये इनसे पूरी तरह विभाजित है। तो एक क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया। इसके बाद था कि वो किसी संख्या का वर्ग हो, लेकिन एक सौ अस्सी तो किसी संख्या का वर्ग है नहीं। तो एक सौ अस्सी के हमने क्या किए, वर्गमूल जैसे निकालते हैं तो गुणनखंड किए, और जब हमने गुणनखंड किए तो पाया कि अगर यहाँ पर एक पांच और होता तो ये जो संख्या है ये क्या हो जाती, एक वर्ग संख्या हो जाती। तो एक सौ अस्सी में हमें क्या करना था, पांच का गुणा कर दिया तो नौ सौ आ गया, और नौ सौ क्या है, एक पूर्ण वर्ग संख्या है। तो नौ सौ एक पूर्ण वर्ग संख्या भी है और ये तीस और छत्तीस से पूरी तरह विभाजित भी है, आप देख सकते हैं। तो चलिए अब नौ सौ, लेकिन अब क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि दस से गुणा करने पर, तो बिल्कुल सिंपल सा रूल है, बस आपको एक स्टेप करना है कि नौ सौ में दस का गुणा कर दीजिए, क्योंकि इसमें कहा गया है दस से गुणा करने पर, दस से गुणा करने पर पूरी तरह विभाजित हो जाए। नौ सौ भी अभी देखिए जो नौ सौ है ये भी विभाजित है, लेकिन अब क्वेश्चन में कहा गया है कि दस से गुणा करने पर, तो सिंपली आप क्या करेंगे, नौ सौ में दस से गुणा कर देंगे तो क्या आ जाएगा, नौ हजार आ जाएगा। तो ये जो क्या हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा। वो ऐसे हो जाएगा कि जो नौ सौ था ये भी पूरी तरह विभाजित थी और एक पूर्ण वर्ग संख्या थी, जो नौ हजार है ये भी एक पूर्ण वर्ग संख्या है। ये देखिए इसमें कहा गया है कि संख्या का वर्ग में दस से गुणा करने पर, तो ये देखिए जो नौ सौ है ये किसका वर्ग होता है, ये तीस का वर्ग होता है नौ सौ। तो नौ सौ जो है वो तीस का वर्ग होता है। तो क्वेश्चन की जो ये जिद थी कि एक संख्या का वर्ग हो, तो एक तीस जो संख्या है हमारी तीस, इसका ये वर्ग है तो हमें ये मिल गया। अब और क्वेश्चन की एक और क्या जिद थी कि दस से गुणा करने पर, तो ये देखिए हमने नौ सौ में दस से गुणा कर दिया, नौ हजार आ गया। तो देखिए क्वेश्चन में कहा गया था दस से गुणा करने पर किस संख्या का वर्ग तीस छत्तीस से पूरी तरह विभाजित हो जाएगा, तो आंसर आपका हो जाएगा तीस का वर्ग।
आंसर क्या हो जाएगा, तीस का वर्ग। यही क्या हो जाएगा आपका आंसर, क्योंकि तीस का वर्ग नौ सौ और नौ सौ में गुणा किया जब हमने दस का तो आया हमारा नौ हजार। तो आशा करता हूं कि आपको क्वेश्चन जो ये मैंने सॉल्व कराया है ये बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और ऐसी ही मदद के वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में।